आज मैं भिन्न पढ़ाने वाला हूं, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को समझना है। पहला प्रश्न इसमें क्या बोल रहा है, निम्न भिन्नों को आरोही क्रम में लिखें। आरोही क्रम में लिखना है, इसका मतलब बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। लेकिन सबसे पहले आपको समझना होगा कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। अगर छोटा बड़ा समझ लेंगे तो बढ़ते हुए क्रम में आसान तरीके से लिख लेंगे। तो क्या दिया हुआ है, सबसे पहले मैं लिख लेता हूं। दिया हुआ है तीन बटे चार, इसके बाद दो बटे पाँच, इसके बाद सात बटे दस, ये दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको समझना है कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। अगर छोटा बड़ा समझ लेंगे तो बढ़ते हुए क्रम में आसान तरीके से लिख लेंगे। तो कैसे समझेंगे कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है, अब यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले चेक करेंगे, ऊपर वाला को अंश कहते हैं और नीचे वाला को हर कहते हैं। तो अंश और हर का अंतर देखेंगे, ये दोनों का अंतर देखेंगे, ये दोनों का अंतर देखेंगे, ये दोनों का अंतर देखेंगे। अगर अंतर समान होगा तो आप आसान तरीके से छोटा बड़ा समझ लेंगे, यानी कि छोटा बड़ा ज्ञात कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अंतर क्या है, यहाँ पर एक का अंतर है, यहाँ पर तीन का अंतर है, यहाँ पर भी तीन का अंतर है, यानी कि सभी में समान अंतर नहीं है। अगर समान अंतर रहता तो आप आसान तरीके से समझ लेते कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। तो अब क्या करेंगे, अब आपको क्या करना है, सभी के हर में समान संख्या लाना है। तो समान संख्या लाने के लिए क्या करेंगे, तो हर में जो संख्या दिया हुआ है उसका एलसीएम निकालेंगे। तो हर में क्या क्या दिया हुआ है, चार है, पाँच है और दस है। तो सबसे पहले दो से डिवाइड करते हैं, दो दूना चार, पाँच डिवाइड नहीं होगा, दो पचे दस। अब पाँच से डिवाइड करेंगे तो दो डिवाइड नहीं होगा, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, तो दो पचे दस और दस दूना बीस। एलसीएम कितना आया, बीस आया। तो एलसीएम बीस आया तो सभी के हर में आपको बीस लाना है। तो इसमें बीस लाने के लिए क्या करेंगे, पाँच से गुना करना होगा। तो पाँच से इसमें गुना करेंगे तो ऊपर भी गुना करना होगा। तो पाँच से ऊपर गुना करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और नीचे में तो बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर समझिएगा, यहाँ पर आपको 20 लाना है तो इसमें 4 से गुना करना होगा। तो 4 से इसमें गुना करेंगे तो 4 से ऊपर भी गुना करना होगा। तो यहाँ पर 4 दूना आठ हो जाएगा और बटे में 20 हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर 20 लाना है तो कितना से गुना करेंगे, दो से। तो दो से इसमें गुना करेंगे तो दो से यहाँ पर भी गुना करना होगा। तो ऊपर में दो सते चौदह और नीचे में बीस। अब यहाँ पर आपको समझना है सभी के हर में समान संख्या आ गया, यानी कि सभी के हर में एक ही संख्या है, यानी कि 20 है। तो ऊपर में जो बड़ी संख्या है वही बड़ा होगा और जिसमें छोटी संख्या है वो सबसे छोटा होगा। अब यहाँ पर आपको समझना है सभी के हर में क्या है, समान संख्या यानी कि 20 है। तो ये सबसे बड़ा होगा और ये सबसे छोटा होगा और ये मिडिल वाला होगा। तो बढ़ते हुए क्रम में लिखना है तो सबसे पहले सबसे छोटा को लिखेंगे तो सबसे छोटा ये वाला होगा, लेकिन आपको ओरिजिनल संख्या को लिखना है, ये ओरिजिनल संख्या जो दिया हुआ है उसको। तो दो बटे पाँच, ये सबसे छोटा है। ये हम लोग मालूम करने के लिए ये सब किए हैं, तो ये सबसे छोटा है यानी कि ये सबसे छोटा है, और आपको लिखना है बढ़ते हुए क्रम में। इसके बाद इस तरीके से चिन्ह देंगे तो इससे बड़ा कौन है, यानी कि इससे बड़ा, इससे जस्ट बड़ा ये वाला है, तो ओरिजिनल में लिखना है तो कितना है, सात बटे दस है। इसके बाद तीन ही तो है, इसके बाद सबसे बड़ा ये वाला है, तो इस तरीके से तो ओरिजिनल वाला लिखना है, कितना है, यानी कि तीन बटे चार। तो इस तरीके से आपको बढ़ते हुए क्रम में लिखना था, ये सही है। तो अब यहाँ पर इस तरीके से समझना है। अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न में क्या बोल रहा है, निम्न भिन्नों को अवरोही क्रम में लिखे। अवरोही, अब यहाँ पर आपको समझना है कि अवरोही का मतलब क्या होता है। अवरोही का मतलब होता है घटते हुए क्रम में, और आरोही का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम में। देखिए इससे पहले में क्या था, आरोही, आरोही का मतलब बढ़ते क्रम और अवरोही का मतलब घटते क्रम। तो दूसरा नंबर में घटते हुए क्रम में आपको लिखना है। तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूं कितना दिया हुआ है, चार बटे पंद्रह दिया हुआ है। इसके बाद दो बटे पच्चीस दिया हुआ है, इसके बाद छः बटे पंद्रह दिया हुआ है, इसके बाद सात बटे दस दिया हुआ है। तो अंतर देखना है सबसे पहले, अगर समान अंतर होगा तो आसान तरीके से आप छोटा बड़ा समझ लेंगे, लेकिन यहाँ पर भी अंतर समान नहीं है तो आपको क्या करना है, सभी के हर में सेम संख्या लाना है। तो इसके लिए आपको एलसीएम लेना होगा सबसे पहले। तो हर का एलसीएम लेंगे तो कितना कितना है, पंद्रह है, इसके बाद पच्चीस है, इसके बाद पंद्रह है, इसके बाद दस है। तो एलसीएम लेंगे, सबसे पहले पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पचे पच्चीस और पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूना दस। इसके बाद पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच से नहीं तीन से, तो यहाँ पर देखिए तीन एकम तीन हो गया, पाँच डिवाइड नहीं होगा, इसके बाद तीन एकम तीन और यहाँ पर दो, तो कितना हो जाएगा दो पचे दस, दस दिया तीस और तीन पचे पंद्रह, डेढ़ सौ। एलसीएम कितना आया डेढ़ सौ। इसका मतलब सभी के हर में आपको डेढ़ सौ लाना है, एक सौ पचास लाना है। तो इसमें कितना से गुना करेंगे कि एक सौ पचास होगा, दस से, तो दस से ऊपर भी गुना करेंगे और नीचे भी, तो ऊपर में कितना होगा चालीस हो जाएगा और नीचे में दस से गुना करेंगे तो पंद्रह और एक जीरो। अब इसके लिए अब यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर 25 है, इसमें कितना से गुना करेंगे कि डेढ़ सौ हो जाएगा। तो 25 चौके सौ होता है, 25 पच्चीस सवा सौ, पच्चीस छक डेढ़ सौ, तो छः से गुना करना होगा, तो इसमें छः से गुना करेंगे तो नीचे में डेढ़ सौ हो जाएगा और ऊपर में छः दूना बारह हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको समझना है, तो छः से गुना किए थे ना, छः पच्चीस तीस के जीरो और छः दूना बारह, तीन पंद्रह सही है। इसके बाद यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर डेढ़ सौ लाना है तो कितना से गुना करना होगा, यानी कि दस से, तो दस से गुना करेंगे ऊपर भी और नीचे भी, तो ऊपर में दस से गुना करेंगे तो यहाँ पर साठ होगा और नीचे में एक सौ पचास होगा। अब यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर डेढ़ सौ लाना है तो पंद्रह से गुना करना होगा, तो पंद्रह से ऊपर भी गुना करेंगे नीचे भी गुना करेंगे, तो यहाँ पर पंद्रह से गुना करेंगे तो पंद्रह एकम पंद्रह और एक जीरो, ऊपर में पंद्रह से गुना करेंगे तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, मैं गुना करके देख लेता हूँ, पंद्रह सते तो सात पच्चे पैंतीस के पाँच और सात एकम सात और सात तीन दस। हाँ फिर से मैं यहाँ पर गलती किया, सात पच्चे पैंतीस के पाँच और हाथ में तीन, सात एकम सात और तीन दस, एक सौ पाँच, तो पंद्रह सते एक सौ पाँच होता है इतना। अब आपको समझना है नीचे में सभी में समान संख्या है, अगर कहीं पर भी नीचे में यानी कि हर में समान संख्या दिया हुआ है तो अंश में जो बड़ा संख्या है वो बड़ा होगा और अंश में छोटा संख्या है तो वो छोटा संख्या होगा। तो अब आपको समझना है कि इसमें से सबसे छोटा कौन है और सबसे बड़ा कौन है, तो घटते हुए क्रम में लिखना है। अब यहाँ पर समझिएगा, घटते हुए क्रम में लिखना है तो सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या को लिखना होगा, तो सबसे बड़ी संख्या ये है, तो सबसे बड़ी संख्या को लिख लिए कितना है 105 है और बटे में अच्छा तो ओरिजिनल संख्या को लिखना है ना, ये तो हम लोग समझने के लिए ये सब काम किए हैं कि कौन छोटा है कौन बड़ा है, यानी कि सबसे बड़ा ये वाला है, यानी कि इसको आपको लिखना है। तो सात बटे दस ये सबसे बड़ा है, तो आपको कैसे लिखना है, इस तरीके से करते जाना है। अब इससे जस्ट तो ये वाला है ना, तो आपको ये लिखना है, यानी कि छः बटे पंद्रह, तो यहाँ पर छः बटे पंद्रह लिखेंगे। इसके बाद इस तरीके से आपको लिखते जाना है। अब देखिए इसको लिखे, इसके बाद हाँ अब यहाँ पर समझना है, यानी कि सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, इसके बाद जस्ट इससे छोटा, इसके बाद जस्ट इससे छोटा ये वाला है, यानी कि चार बटे पंद्रह, तो यहाँ पर आपको लिखना है चार बटे पंद्रह और इसके बाद लास्ट में ये बच गया ना, तो ये सबसे छोटी संख्या है, तो ये हो गया घटते हुए क्रम में। लेकिन यहाँ पर आपको ये वाला चिन्ह नहीं देना है, चिन्ह आपको ये वाला देना है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बारह बटे, हाँ यहाँ पर दो बटे पच्चीस, तो यहाँ पर आपको लिखना है दो बटे पच्चीस, इस तरीके से आपको लिखना है। अब चलते हैं अगला प्रश्न, बिल्कुल समझ में आ गया होगा, तो इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, अब इसमें क्या बोल रहा है, एक बार प्रश्न को पढ़िए और समझिए, एक बार आराम से सीखना है, समझना है, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। और इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है, आपसे पूछा जाएगा कि इसमें से कौन छोटा है कौन बड़ा है, या कौन आरोही क्रम में लिखा हुआ है या कौन अवरोही क्रम में लिखा हुआ है, या लिखने के लिए कहा जाएगा। तो एक बार समझना है, इसमें क्या बोला है, निम्न भिन्नों में से सबसे छोटा कौन सा है, यानी कि ये सभी में से सबसे छोटा कौन है। तो मैं एक बार लिख लेता हूं कितना दिया हुआ है, तीन बटे चार, इसके बाद पाँच बटे छः, इसके बाद छः बटे सात, इसके बाद दो बटे तीन और इसके बाद चार बटे पाँच। तो मैंने क्या बोला था कि सबसे पहले अगर छोटा बड़ा आपको समझना है तो सबसे पहले चेक कर लिए कि अंश और हर का अंतर सभी में समान है या नहीं। अगर समान होगा तो बहुत ही आसान तरीके से आप छोटा बड़ा समझ लेंगे, मालूम कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसमें कितने का अंतर है, एक का अंतर, इसमें भी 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 एक का अंतर। तो अंतर बराबर है, सभी में अंश और हर का अंतर बराबर है और हर बड़ा है। देखिए सभी में हर क्या है, बड़ा है, सभी में, इसमें भी हर बड़ा है, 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 इसमें भी हर बड़ा है। अगर अंतर समान है और हर बड़ा है तो इसमें क्या होगा, याद रखिएगा, हर बड़ा है तो अंश में जो बड़ी संख्या है वही सबसे बड़ी होगा। तो अंश में कौन बड़ा है, तो अंश में देखिए, अंश में ये वाला बड़ा है ना, तो सबसे बड़ी संख्या यही होगा, यानी कि छः बटे सात ये बड़ी संख्या है, तो इसका सही आंसर है। इस तरीके से आपको समझना है अंश और हर का अंतर क्या है, सभी में समान है और हर बड़ी संख्या है अंश से, अंश से हर बड़ी संख्या है, तो अंश में जो बड़ी संख्या है वही बड़ी संख्या कहलाएगा। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। तो चार नंबर में क्या बोल रहा है, सबसे पहले प्रश्न को समझिए। प्रश्न समझ में आ गया तो आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो निम्न भिन्नों में से सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे बड़ा आपको बताना है। तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूं कितना दिया हुआ है, सात बटे चार दिया हुआ है, इसके बाद चौदह बटे ग्यारह दिया हुआ है, इसके बाद ग्यारह बटे आठ दिया हुआ है, इसके बाद दस बटे सात दिया हुआ है, इसके बाद आठ बटे पाँच दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि अंश और हर का अंतर बराबर है या नहीं है। तो यहां पर देखिए चार तीन सात यानी कि तीन का अंतर, ग्यारह तीन चौदह, आठ तीन ग्यारह, सात तीन दस, पाँच तीन आठ, यानी कि सभी में अंतर समान है, तीन का अंतर है। लेकिन इस बार क्या है, हर में छोटी संख्या है और इससे पहले वाला में हर में बड़ी संख्या था। तो अब यहां पर आपको समझना है अंश और हर का अंतर सभी में समान है, लेकिन हर में क्या है, छोटी संख्या है। हर में छोटी संख्या है तो अंश में छोटी संख्या वाला ही सबसे बड़ी संख्या कहलाएगा। हर में छोटी संख्या है, देखिए अंश क्या है, अंश बड़ा है और हर छोटा है। तो अब यहां पर आपको समझना है कि हर में छोटी संख्या है, हर में छोटी संख्या है, तो अंश में जो सबसे छोटी संख्या है वही सबसे बड़ी है। ये आपको याद रखना होगा और समझना होगा। तो अब आपको देखना है कि अंश में सबसे छोटी कौन है, तो यहाँ पर आठ है, दस है, ग्यारह है, चौदह है, सात है, ये छोटी है ना, तो सबसे बड़ी यही वाला होगा। तो सबसे बड़ी संख्या कौन सा है, यानी कि सात बटे चार है। बिल्कुल समझ में आ गया होगा, एक बार प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न इस तरीके से आएगा, ये जो प्रश्न है कहीं ना कहीं एग्जाम में आया हुआ है और इस तरीके से एग्जाम में आता है और इसी तरीके से आपसे पूछा जाएगा। तो इसमें क्या बोल रहा है, निम्नांकित में से सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। तो सबसे पहले आप लिख लीजिए कितना दिया हुआ है, सात, छः बटे सात है, इसके बाद चार बटे पाँच है, इसके बाद पाँच बटे छः है, इसके बाद सात बटे आठ है। तो यहाँ पर देखिए एक का अंतर, यहाँ पर भी एक का अंतर, यहाँ पर भी एक का अंतर, यहाँ पर भी एक का अंतर, लेकिन अंश से हर बड़ा है, अंश से हर बड़ा है, अंश से हर बड़ा है, अंश से हर बड़ा है। तो अंतर तो सभी में क्या है, अंश और हर का अंतर सेम है, समान है, लेकिन हर बड़ा है तो अंश में जो बड़ी संख्या है वही बड़ी संख्या कहलाएगा। तो हर में क्या है, बड़ी संख्या है, यानी कि अंश से हर बड़ा है तो अंश में जो बड़ी संख्या है वही बड़ी संख्या कहलाएगा। तो सबसे बड़ी कौन है, यानी कि ये वाला अंश में सबसे बड़ा यही है ना, तो यही बड़ी संख्या कहलाएगा। तो सात बटे आठ, सात बटे आठ ये बड़ी संख्या है। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा, देख लीजिए सात बटे आठ इसका सही है। इसके बाद अगला प्रश्न छह नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, इसमें भी आपको बड़ा भिन्न बताना है कि इसमें से कौन सबसे बड़ा है। तो अब यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले आपको लिखना है कितना दिया हुआ है, एक बटे तीन दिया हुआ है, इसके बाद दो बटे पाँच है, इसके बाद तीन बटे सात है, इसके बाद तीन बटे पाँच है। एक बार मैं मिला लेता हूं, एक बटे तीन, दो बटे पाँच, तीन बटे सात और तीन बटे पाँच। तो अंतर कितना है इसमें, दो का, इसमें तीन का, इसमें चार का और इसमें दो का, यानी कि समान अंतर नहीं है। तो समान अंतर नहीं है तो आपको क्या करना है, हर में समान संख्या लाना होगा, इसके लिए एलसीएम लेना होगा। तो एलसीएम ले लेते हैं, तीन, इसके बाद पाँच, इसके बाद सात, इसके बाद पाँच, यही तो है ना, तीन पाँच सात पाँच, तीन पाँच सात पाँच। तो सबसे पहले पाँच से डिवाइड करेंगे तो तीन डिवाइड नहीं होगा, पाँच एकम पाँच और सात डिवाइड नहीं होगा, पाँच एकम पाँच। अब गुना कर देंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन पचे पंद्रह और गुने में सात, यानी कि पंद्रह सते एक सौ पाँच होता है ना, पंद्रह सते एक सौ पाँच, यानी कि सभी के हर में 105 लाना है। तो अब यहाँ पर आपको समझना है इसमें कितना से गुना करेंगे कि 105 आएगा। तो अब यहाँ पर आपको थोड़ा दिमाग लगाना होगा, तो क्या करिएगा, तो 105 को 3 से डिवाइड कर लीजिए, तो तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, यहाँ पर एक बच रहा है, तीन पचे पंद्रह, यानी कि पैंतीस से, तो पैंतीस से इसमें गुना करेंगे, इसमें गुना करेंगे तो इसमें भी गुना करेंगे, यानी कि 105 लाना है तो इसमें 35 से गुना करना होगा। तो 35 से ऊपर भी गुना करेंगे तो ऊपर में 35 एकम 35 और नीचे में तो 35 से गुना करना है, तीन पचे पंद्रह के पाँच, तीन तिहाई नौ और एक दस, यानी कि इतना हो गया। इसके बाद अब यहां पर समझिएगा, अब यहाँ पर कितना से गुना करेंगे कि 105 आना चाहिए, 105। तो आपको क्या करना है, 105 को 5 से डिवाइड करके देख लेना है। तो 5 दूना 10 और 5 एकम 5 यानी कि 21 से, तो 21 से ऊपर भी गुना कर दीजिए तो 21 दूना 42, ऊपर में 42 हो जाएगा और नीचे में तो 105 ही रहेगा, 105, लेकिन मिला लेना है। तो 21 से गुना करें ना, 5 एकम 5, 5 दूना 10 सही है। अब क्या करेंगे, तो इसमें कितना से गुना करेंगे कि 105 होगा, तो सबसे पहले एलसीएम को डिवाइड कर लीजिए 7 से, जो आएगा उसी से गुना करेंगे। तो 7 एकम 7 और यहाँ पर 7 एकम 7 मतलब 15 से 7 एकम 7, यहाँ पर 3 बच गया, तो 15 से इसमें गुना करेंगे तो नीचे में 105 तो हो जाएगा और ऊपर में 15 तिया 45, 15 का 15, 15 दूना 30, 15 तिया 45 सही है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको समझना है तो कितना से गुना करना होगा, तो कितना से गुना करना होगा, तो 105 को आप डिवाइड कर लीजिए 5 से, जो आएगा उसी से गुना करना होगा। तो 5 5 दूना 10, 5 एकम 5 यानी कि 21 से, तो यहाँ पर देख लीजिए, हाँ यहाँ पर ना तो 5 एकम 5 और 5 दूना 10 इतना हो गया। तो कितना से गुना किए 21 से, तो 21 से ऊपर भी गुना करेंगे तो 21 से इसमें गुना किए तो 21 से इसमें भी गुना करना होगा। तो 3 गुने 21 तो कितना हो जाएगा, यानी कि 3 एकम 3 हो जाएगा और 3 दूना 6, 3 दूना 6 इतना हो जाएगा। अब आपको समझना है हर में संख्या क्या है, समान है, हर में संख्या समान है तो अंश में जो बड़ी संख्या है वो सबसे बड़ा है और अंश में जो सबसे छोटी संख्या है वो छोटी है। तो इसमें क्या बताना है आपसे, आ, मतलब कि आपसे क्या पूछा है, निम्न से सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। तो यानी कि हर में समान संख्या है तो ऊपर में यानी कि अंश में जो बड़ी संख्या है वही सबसे बड़ी है। तो ये 35, 42, 45 यानी कि 63 ये सबसे बड़ी संख्या है ना, तो यही सबसे बड़ा होगा, यानी कि 3/5 ये सबसे बड़ी संख्या है, 3/5। तो देख लीजिए कहां पर है 3/5, डी ऑप्शन सही है। तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है, एक बार आपको प्रैक्टिस करना है और मैं यही कहूंगा प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही मैथ अच्छा होगा। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम।